दसवीं बोर्ड परीक्षा 2022 18 अप्रैल 2022 को जो आपके सामाजिक विज्ञान का पेपर है उसमें आपके अबसदा के 12 प्रश्न आएंगे। पहला प्रश्न में 12 अबसदा होंगे और दूसरे प्रश्न में 6 रिक्त स्थान होंगे। तो इस वीडियो में हम इन दोनों प्रश्नों की तैयारी करेंगे, यानी कि 12 प्रश्न आपके ये से हो जाएंगे और 6 प्रश्न आपके ये से हो जाएंगे, यानी कि 18 नंबर। ये वीडियो अगर आप शुरू से अंत तक देखते हैं तो आपके 18 नंबर कंप्लीट हो जाएंगे। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए ताकि आपके 18 में से 18 प्रश्न सही हो और 18 नंबर आपको आसानी से मिल जाए। तो आपकी ये किताब है भूगोल वाली, जो जिसका पहला पार्ट इसमें संसाधन एवं विकास 4 नंबर का पार्ट है ये। इस पार्ट में से आपके दो प्रश्न पूछे जाएंगे, एक तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन अबसद वाला और एक आपके रिक्त स्थान वाला। तो दोनों प्रश्नों की इस वीडियो में हम चर्चा करते हैं। पहला प्रश्न आपके इसमें, मृदा अपरदन का प्राकृतिक कारण नहीं है। तो मृदा अपरदन का जो प्राकृतिक कारण पवन तो है, जल भी है, हिमनद भी है, लेकिन खनन नहीं है। नेक्स्ट है नवीकरणीय संसाधन नहीं है। इनमें से कौन सा नवीकरणीय संसाधन नहीं है? तो लोह धातु जो नवीकरणीय संसाधन नहीं है, बाकी पवन ऊर्जा, वन्य जीव और वन, ये तीनों ही नवीकरणीय संसाधन हैं, लेकिन लोह धातु इसमें नहीं है। तीसरा प्रश्न है, भूमि निम्नीकरण की समस्या को सुलझाया जा सकता है। तो भूमि निम्नीकरण की जो समस्या है वो वन वनारोपण के द्वारा, नियंत्रित पशुचारण के द्वारा, रेतीले टीलों पर कांटेदार झाड़ियाँ लगाकर और उपरोक्त सभी पर। इसका सही उत्तर हो जाएगा उपरोक्त सभी। Very very most important question है चौथा ये, मृदा कपास मृदा या रेगुर मृदा के नाम से किसको जाना किसको जाना जाता है? तो कपास मृदा या रेगुर मृदा के नाम से काली मृदा को जाना जाता है। मृदा अपरदन को रोका जा सकता है तो मृदा अपरदन रोकने की तीन विधियां हैं, समोच्च जुताई, सोपानी कृषि और कृषि पट्टी पट्टी कृषि। ये तीनों ही विधियां मृदा अपरदन को रोकने में काम आती हैं। द वाला उत्तर इसमें सही है। छठा क्वेश्चन आपके इसमें, वे संसाधन जो किसी प्रदेश में विद्यमान होते हैं परंतु उपयोग में नहीं लिए जाते हैं उनको संभावी संसाधन कहते हैं। क्या कहते हैं? संभावी संसाधन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवीन जलोढ़ मृदा क्षेत्र को क्या कहते हैं? तो उसको खादर कहते हैं। नवीन जलोढ़ मृदा को खादर कहते हैं। आठवां क्वेश्चन है, सतत पोषणीय विकास के लिए पृथ्वी सम्मेलन कब हुआ था? तो कहाँ हुआ था? तो ये रियो डी जेनेरियो में हुआ था। ये दक्षिण अफ्रीका में ब्राज़ील शहर का एक स्थान है ये रियो डी जेनेरियो। फिर आपके छः रिक्त स्थान आएंगे, इनमें से एक रिक्त स्थान इस पार्ट में आएगा, तो ये पांच में से आपको एक वहाँ पे मिल जाएगा। पहला प्रश्न है, पुरानी जलोढ़ मिट्टी को क्या कहते हैं? तो उसको बागर कहते हैं। पुरानी जलोढ़ मिट्टी को क्या कहते हैं? बागर कहते हैं। और नवीन को खादर कहते हैं। नवीन को तो खादर कहते हैं और पुरानी को बागर कहते हैं। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो बागर हो जाएगा। और दूसरा प्रश्न है, भारत की जो राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ बावन, उसके अनुसार भारत के कितने प्रतिशत भाग पर वन होने चाहिए? तो कितने प्रतिशत होने चाहिए वो है तैंतीस परसेंट। तैंतीस परसेंट तो होने चाहिए। और ऐसा पूछ ले कि अभी वर्तमान में कितने परसेंट है तो वो फिर चौबीस पॉइंट समथिंग है, जिसको हम पच्चीस परसेंट के रूप में लिखते हैं। तो कितने होने चाहिए वो इसमें तैंतीस परसेंट है। अभी वर्तमान में लगभग पच्चीस परसेंट वन उपलब्ध है।
तीसरा प्रश्न है, कपास की खेती खेती के लिए कौन सी मृदा उपयुक्त होती है? तो ये हमने ऊपर भी चर्चा की, काली मृदा, इसको रेगुर मृदा भी, रेगुन मृदा भी कहते हैं। चौथा प्रश्न है, जहाँ एक वर्ष या उससे कम समय में खेती न की गई हो उसको प्रतिभूमि कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? प्रतिभूमि। और मृदा के ऊपरी परत जल के साथ बह जाती है, इसको इसको चादर अपरदन कहते हैं। फिर आपका इसी किताब का दूसरा पार्ट है आपके ये भूगोल की किताब का। दूसरा पार्ट है वन एवं वन्य जीव संसाधन, चार नंबर का पार्ट है। इसमें से आपके टोटल तीन प्रश्न होंगे, जिसमें से दो प्रश्न अबसद और रिक्त स्थान का होगा। तो इसका पहला ही प्रश्न है कि भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र का कितना प्रतिशत में वन क्षेत्र है, तो ये भी हमने ऊपर चर्चा की थी। अभी कितना प्रतिशत है तो वो चौबीस पॉइंट पाँच छः, जिसको हम लगभग में पच्चीस परसेंट ले सकते हैं। और कितने होने चाहिए दो उन्नीस सौ बावन के अनुसार, तो ये तैंतीस परसेंट होने चाहिए। फिर अगला प्रश्न है, भारतीय वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम कब लागू हुआ? तो ये उन्नीस सौ बहत्तर में, भारतीय वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में लागू हुआ। और बाघ संरक्षण परियोजना कब शुरू हुई? तो उन्नीस सौ तिहत्तर में, उन्नीस सौ तिहत्तर में बाघ परियोजना शुरू हुई थी, टाइगर प्रोजेक्ट जो उन्नीस सौ तिहत्तर में शुरू हुआ था। फिर ये चौथा प्रश्न है, सरिस्का बाघ रिजर्व किस राज्य में है? तो ये अपने राजस्थान में है, और राजस्थान के भी अलवर जिले में, अलवर जिले में सरिस्का अभ्यारण्य प्रसिद्ध है, सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान। और यहाँ पर हरे कबूतर पाए जाते हैं, टाइगर के अलावा यहाँ पे हरे कबूतर पाए जाते हैं। अच्छा, एक प्रश्न मैं आपको पूछता हूँ कि राजस्थान में कौन से अभ्यारण्य में उड़न गिलहरी पाई जाती है? आपने नाम सुना होगा उड़न गिलहरी, तो उड़न गिलहरी कौन से अभ्यारण्य में पाई जाती है? इसका उत्तर आपको देखिए कमेंट करना, किस किस को इसका उत्तर आता है नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना। ये उड़न गिलहरी कौन से अभ्यारण्य में पाई जाती है? अगला प्रश्न है पांचवा, चिपको आंदोलन की शुरुआत कौन से राज्य से हुई? तो ये उत्तराखंड से हुई थी, उत्तराखंड के रेनी जनपद के रेनी ग्राम से हुई थी ये, ठीक है, तो उत्तराखंड से। छठा प्रश्न है, संयुक्त वन प्रबंधन कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई थी? तो ये उन्नीस सौ अट्ठासी में, संयुक्त वन प्रबंधन कार्यक्रम उन्नीस सौ अट्ठासी। सातवां क्वेश्चन है, अस्थायी वनों के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्र किस राज्य का है? तो वो हो जाएगा मध्य प्रदेश। अगला प्रश्न है, वे जातियां जो लुप्त होने के कगार पर हैं उसको कौन सी जातियां कहते हैं? उसको संकटग्रस्त जातियां कहते हैं। फिर अगला प्रश्न दसवां, भैरवदेव डाको सेंचुरी राजस्थान के किस जिले में है? तो ये अलवर जिले में है। अलवर जिले में क्या है कि आपके राजस्थान के अलवर जिले के पांच गांवों के लोगों ने तो बारह सौ हेक्टेयर वन भूमि भैरवदेव डाको सेंचुरी घोषित कर दी है, जिसके अपने ही नियम और कानून है जो शिकार वर्जित हैं तथा बाहरी लोगों का घुसपैठ से भी यहाँ पर वन्य जीव को बचाते हैं। तो ये काफ़ी अच्छी बात है, अलवर के लोगों ने अच्छा काम किया है कि वहाँ पे जो एक बारह सौ हेक्टेयर की जो भूमि है उसको भैरवदेव डाको सेंचुरी के रूप में घोषित कर रखा है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका अलवर। और अलवर में एक अभ्यारण्य और है, सरिस्का अभ्यारण्य, जिसकी हमने ऊपर चर्चा की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर पूर्वी भारत में स्थानांतरित कृषि को क्या कहते हैं?
तो उत्तर पूर्व भारत में जो स्थानांतरित कृषि की जाती है उसको जूमिंग कृषि कहते हैं। कौन सी? जूम कृषि के नाम से उसको जाना जाता है, या फिर इसको स्थानांतरित कृषि भी कहते हैं। और अंग्रेजी में इसका नाम होता है स्लैश और बर्न। स्लैश और बर्न, जलाओ और खेती करो, इसकी यहाँ पे स्थानांतरित कृषि की जाती है। किसी क्षेत्र विशेष के विभिन्न प्रकार के जीव जंतु और पेड़ पौधों की जाति, इसको जैव विविधता कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? जैव विविधता। तीसरा प्रश्न है, IUCN द्वारा निर्धारित संकटग्रस्त जातियों का उल्लेख red data, red data book में, यानी कि लाल आंकड़ों की किताब red data book, red data book. ये IUCN का पूरा नाम है international union for conservation of nature. ये IUCN का पूरा नाम आपको याद रखना है। प्राकृतिक संरक्षण और संसाधन संरक्षण संघ, ठीक है, प्राकृतिक संसाधन संरक्षण संघ IUCN का पूरा नाम क्या है? इंटरनेशनल यूनियन, अंतर्राष्ट्रीय प्राकृतिक संसाधन संरक्षण संघ, ये IUCN का पूरा नाम है। और चौथा प्रश्न आपके वन्य जीवों के संरक्षण हेतु केंद्र सरकार ने एक तो राष्ट्रीय उद्यान, राष्ट्रीय उद्यान और एक वन्य जीव अभ्यारण्य घोषित किए हैं। राजस्थान का राज्य पक्षी क्या है? तो राजस्थान का राज्य पक्षी घोड़ावण है। घोड़ावण राजस्थान का राज्य पक्षी है, इस, इसको आप ध्यान रखें विशेष। एक प्रश्न आपको मैं पूछता हूँ, राजस्थान का राज्य वृक्ष क्या है? राजस्थान का राज्य वृक्ष क्या है? इसका उत्तर नीचे कमेंट करना है। छठा क्वेश्चन है आपके, हिमालय यव वृक्ष भारत के किन राज्यों में पाया जाता है? तो हिमालय यव वृक्ष जो है वो एक तो उत्तराखंड में, एक तो आपके अरुणाचल प्रदेश में पाया जाता है, अरुणाचल प्रदेश में एक तो ये अरुणाचल प्रदेश में पाया जाता है। इसके अलावा ये जो वृक्ष है हिमालय यव, ये वृक्ष आपके हिमाचल प्रदेश में भी पाया जाता है। तो हिमाचल प्रदेश और अरुणाचल प्रदेश दोनों में ही ये, ये वाला वृक्ष पाया जाता है। तो विशेष ध्यान रखिए, इसका नाम आपको यव वृक्ष के नाम से इसको जाना जाता है। ठीक है, तो एक तो आपको याद रखना है इसमें हिमाचल प्रदेश और एक अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके फिर मिलान करने वाला है, तो ये भी हम देख लेते हैं। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। तो उद्यान और साथ सामने इनके राज्य हैं, तो इसमें सबसे पहले अपने राजस्थान का मिला लेते हैं। सरिस्का ये अपने राजस्थान का है, और फिर आपके जिम कार्बेट जो है वो आपके उत्तराखंड का है, सुंदरगढ़ ये जो है आपके पश्चिम बंगाल का है, और बांधवगढ़ ये आपके मध्य प्रदेश का है। IUCN का पूरा नाम क्या है? तो अंतर्राष्ट्रीय प्राकृतिक संरक्षण एवं संसाधन संघ। फिर ये इस किताब का आपके तीसरा पार्ट है, तो तीसरे पार्ट जल संसाधन है। इसमें आपके जो तीसरा प्रश्न आएगा उसमें एक प्रश्न पूछा जाएगा। तीसरे के जो बारह प्रश्न होंगे उसमें एक प्रश्न आएगा। तो एक हम देख लेते हैं इसका एक प्रश्न की जवाहरलाल नेहरू ने बांधों को क्या कहा? तो आधुनिक भारत के मंदिर का है, आधुनिक भारत के मंदिर कहा है। इसके अलावा राजस्थान के जल संरक्षण के जो स्रोत है वो लिखने, तो खड़ीन, जोहड़, टांका और टोबा।
ये याद करना है, टिहरी बांध परियोजना कौन से राज्य और कौन सी नदी पर है? तो ये टिहरी बांध जो है वो उत्तराखंड में है और भागीरथी नदी पर बनी हुई है, बना हुआ है। फिर आपके चौथा पार्ट है इसमें कृषि वाला, ठीक है, समकालीन भारत का जो आपके चौथा पार्ट है वो कृषि वाला है और ये 4 नंबर का है। इसमें से भी एक प्रश्न आपके या तो रिक्त स्थान में आएगा या फिर अबसद में आएगा। तो देख लेते हैं रिक्त स्थान और अबसद इसके प्रमुख। जो पहला प्रश्न आपके सामने इस प्रकार है कि जूम कृषि, जिसको हम स्थानांतरित कृषि कहते हैं, वो भारत के किन राज्यों में की जाती है? तो उत्तर पूर्व के राज्यों में की जाती है। अभी हमने ऊपर के वीडियो में चर्चा की थी, ऊपर के पार्ट में। तो ये उत्तर पूर्व के राज्यों में इसको जूम कृषि के नाम से जाना जाता है, स्थानांतरित कृषि है, इसको स्लैश और बर्न के नाम से भी जाना जाता है। दूसरा प्रश्न, इनमें से कौन सी खरीफ की फसल नहीं है, यानी कि कौन सी बारिश की ऋतु में नहीं बोई जाती है? तो मक्का बोया जाता है, मूंगफली भी बोई जाती है, सोयाबीन भी बोई जाती है, लेकिन चना बारिश की ऋतु में नहीं बोई जाती है, ये शीत ऋतु में बोई जाती है। सरसों के साथ में चना, गेहूं के साथ में बोई जाती है। ये रबी की फसल है, चना रबी की फसल है। अच्छा, आपको कमेंट करना है कि दालों का राजा किसे कहते हैं, दालों का राजा किसे कहा जाता है, इसका उत्तर आपको नीचे कमेंट करना। देखें नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीसरा प्रश्न, बाजरा उत्पादन सबसे ज़्यादा कौन से राज्य में होता है? तो अपना राजस्थान फेमस है बाजरे के लिए, तो मारवाड़ में सबसे ज़्यादा बाजरा होता है अपने, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका राजस्थान। चौथा क्वेश्चन है, चाय उत्पादन में भारत का स्थान कौन सा है? तो भारत दूसरे नंबर पे, चाय के मामले में हमें जो दूसरे नंबर पे। पांचवा क्वेश्चन, इनमें से कौन सी रेशेदार फसल नहीं है? तो रेशेदार कौन सी? देखो कपास भी है, जूट भी है और सन भी है, लेकिन ये चाय जो है वो रेशेदार फसल नहीं है। चाय जो एक पेय पदार्थ है, पेय फसल है। चाय और कॉफ़ी, चाय और कॉफ़ी है उसको पेय पदार्थ या पेय फल तरल रूप में इसको जाना जाता है, तरल या फिर पेय फसल है ये। छठा क्वेश्चन है आपके, दक्षिण पूर्वी राजस्थान में स्थानांतरित कृषि को क्या कहते हैं? तो उसको वालरा कहते हैं। वालरा कृषि ये राजस्थान की जो डूंगरपुर, ठीक है, बांसवाड़ा, ये जो जिले हैं, जो दक्षिण के जिले, इनमें जंगलों को जलाकर कृषि की जाती है, इसको वालरा कहते हैं। सातवां क्वेश्चन आपके इसमें, निम्न में से रोपण कृषि का उदाहरण नहीं है, कौन सा रोपण कृषि का उदाहरण नहीं है? तो कॉफ़ी तो है, रबड़ भी है, केला भी है, लेकिन गेहूं को रोपा नहीं जाता। रोपण का मतलब उसको एक एक बीज को रोपा जाता है, जैसे हम प्याज वगैरह बोते हैं, इस प्रकार से एक एक को रोपते हैं। तो गेहूं को केवल आ, फसल के ये मशीन के माध्यम से आ, इसको उगाया जाता है। आठवां क्वेश्चन है, भारत के पूर्वी तटीय राज्यों में उगाई जाने वाली प्रमुख फसल कौन सी है? तो पूर्वी तटीय जो मैंने कल आपको मैप में भी बताया कि समुद्र के पास के जो राज्य हैं उसमें चावल सर्वाधिक होता है, तो इसका उत्तर हो जाएगा चावल। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके इसमें, श्वेत क्रांति किससे संबंधित है? तो ये दूध उत्पादन से संबंधित है। और श्वेत क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? तो वर्गीज कुरियन। जो वर्गीज कुरियन है विश्व में उनको सफ़ेद क्रांति का जनक कहा जाता है, वर्गीज कुरियन।
देखिए आप बताना, हरित क्रांति का संबंध किस फसल से है? हरित क्रांति का संबंध किस फसल से है? हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? दसवां प्रश्न है आपके इसमें, भारत में गेहूं का उत्पादन सबसे ज़्यादा कौन से राज्य में होता है? तो ये उत्तर प्रदेश में होता है। सबसे ज़्यादा गेहूं उत्तर प्रदेश में होता है क्योंकि मैदानी प्रदेश है और नदियां खूब सारी बहती है तो गेहूं भी सबसे ज़्यादा होता है। गेहूं की फसल के लिए वार्षिक वर्षा कितनी? तो पचास से पिचहत्तर सेमी, पचास से पिचहत्तर सेमी। फिर आपके एक रिक्त स्थान है इसमें, चाय एक उष्ण कटिबंधीय पौधा है। चाय एक उष्ण और उपोष्ण कटिबंधीय जलवायु का पौधा है। इसका उत्तर हो जाएगा उष्ण और उपोष्ण कटिबंधीय। फिर आपके इसमें भारत की मुख्य फसल, खाद्य फसल कौन सी? तो मुख्य खाद्य फसल इसमें आ जाएगा चावल। चावल भारत के अधिकतर हिस्सों में खाया जाता है। और रागी, रागी कौन से प्रदेश की फसल है? हाँ, तो ये जो रागी वाला प्रश्न इसमें मेरे को थोड़ा सा डाउट है, तो इसमें से दो ऑप्शन दे रखे हैं, इसमें कोई एक है, तो अगर आपको पता हो तो इसका उत्तर देखिए करना कमेंट में कि रागी शुष्क प्रदेश की फसल है या फिर आर्द्र प्रदेश की फसल है। अच्छा, एक प्रश्न ऊपर छूट गया हमारा, ये इंडोनेशिया में कर्तन दहन कृषि प्रणाली को लदांग कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? लदांग कहते हैं। लदांग के नाम से इसको जाना जाता है। ये आप विशेष ध्यान रखें, इसको लदांग कहते हैं। ये जो दीपा है, ये दीपा एक तो मणिपुर का जो पाम, ये छत्तीसगढ़ का बस्तर जिला और अंडमान निकोबार का द्वीप जो द्वीप समूह है, वहाँ पर जो खेती की जाती है उसको दीपा कहते हैं। बाकी इंडोनेशिया में इसको लदांग कहते हैं। जो स्थानांतरित कृषि उसको लदांग के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न ये आपके छठा प्रश्न है, आ, किसानों के लाभ के लिए भारत सरकार ने किसान क्रेडिट कार्ड, किसान क्रेडिट कार्ड योजना शुरू की है। इसका सही उत्तर हो जाएगा किसान क्रेडिट कार्ड। फिर भारतीय अर्थव्यवस्था में सकल घरेलू उत्पाद में कृषि के योगदान का अनुपात लगातार ये बढ़ रहा, ये घट रहा है, तो ये विशेष ध्यान रखना है। बाकी आपके जिसमें महत्वपूर्ण प्रश्न है कि भारत में चार रेशेदार फसलें कौन सी हैं, तो कपास है, जूट है, सन है और प्राकृतिक रेशम है। और इन प्रश्नों की हम अलग वीडियो में चर्चा करेंगे, ये वन लाइनर है। तो आपके इस, इस वीडियो में एक तो रिक्त स्थान और एक ऑब्जेक्टिव अबसदा वाले, हाँ इनको जरूर मिलान कर लेते हैं हम इसमें। ये एक तरफ स्थानांतरित कृषि का नाम है और एक तरफ देश का नाम है। तो ये जो लदांग है ये इंडोनेशिया में होती है, लदांग इंडोनेशिया। और ये जो रे नाम है ये वियतनाम, वियतनाम रे, ऐसे याद रख रख लेना, वियतनाम रे। और फिर ये इसमें ये रोका, रोका जो है वो ब्राज़ील, ब्राज़ील ने रोका, ऐसे याद रख लेना, ब्राज़ील में रोका। फिर बाकी बचा हुआ मिल्पा है वो अमेरिका में होती है, मिल्पा अमेरिका। तो ये स्थानांतरित कृषियों का विशेष क्षेत्र में नाम है।
फिर आपके मानचित्र का प्रश्न आएगा चार नंबर का, जो आपके पार्ट पांचवा के रूप में दे रखा है यहाँ पे। तो इसमें आपको कौन कौन से मानचित्र विशेष ध्यान रखने, एक तो आपके प्रमुख खनिज उत्पादक क्षेत्र कौन कौन से, लोह अयस्क वाले, अभ्रक के, बॉक्साइट और मैग्नीज। फिर कोयला खनन क्षेत्र कौन कौन से, रानीगंज है, नेवेली है, नाहरकटिया है, मंगला है, इनको आपको मानचित्र में दर्शाना है। या फिर आपको पेट्रोलियम तेल उत्पादक क्षेत्र बता सकते हैं, डिगबोई है, ना मुंबई हाई है, बाड़मेर है और सलाया है। और परमाणु आणविक ऊर्जा केंद्र तारापुर ये महाराष्ट्र में है, रावतभाटा ये अपने राजस्थान में है, नरोरा ये अपने यू यूपी में है और कलपक्कम ये तमिलनाडु में है। फिर आपके सतपुड़ा, बैरोनी, नवेली, ट्राम्बे ये आपको मानचित्र में भरना है। इसके अलावा मानचित्र में आपको गोवा, झारखंड, कर्नाटक और राजस्थान भरना है। या फिर आपको परिशोधन, तेल परिशोधन जो साला है, सलाया है, मथुरा है, पचभद्रा है और डिगबोई, ये पचभद्रा अपने राजस्थान में ध्यान रखना आप विशेष। फिर आपके इतिहास की किताब के प्रश्न देख लेते हैं हम इसमें। इतिहास की किताब है आपके, पहला पार्ट सात नंबर का है और दो प्रश्न इसमें से पूछे जाएंगे, तो देख लेते हैं ये। राष्ट्रवाद की सर्वप्रथम अभिव्यक्ति किस क्रांति के तहत हुई? तो ये हुआ था फ्रांस की क्रांति के तहत। वियना की शांति सम्मेलन कब हुआ था? तो ये 1815 में। उन उनचालीस राज्यों में जर्मन परिसंघ का गठन किसके द्वारा किया गया था? ये नेपोलियन के द्वारा किया गया था। वियना सम्मेलन के अध्यक्ष कौन था? तो ये मेटरनिक थे। फ्रांसीसी क्रांति के समय फ्रांस में किस राजवंश का शासन था? तो ये बुर्बो का था। छठा प्रश्न आपके, कार्बोनरी नामक गुप्त संगठन का सदस्य इनमें से कौन सा था? तो ये हो जाएगा ज्यूसेपी मैत्सिनी। जर्मनी का एकीकरण का श्रेय किसको दिया जाता है? ये बिस्मार्क को दिया जाता है। अच्छा, मैंने एक प्रश्न पूछा था कि भारत का बिस्मार्क किसे कहते हैं, तो उसका उत्तर कई सारे विद्यार्थियों ने सही दिया था, सरदार वल्लभ भाई पटेल। सरदार वल्लभ भाई पटेल को भारत का बिस्मार्क कहा जाता है, क्योंकि जिस प्रकार एकीकरण, जर्मनी के एकीकरण में बिस्मार्क का योगदान है, उसी प्रकार भारत के एकीकरण में सरदार वल्लभ भाई पटेल का योगदान था। अगला प्रश्न आपके इसमें, किस देश में नारी का रूप प्रतीक रूपक मरियान था? तो ये फ्रांस है। इसका उत्तर क्या हो जाएगा? फ्रांस। नवा प्रश्न आपके, एकीकृत इटली का सम्राट किसे घोषित किया? तो ये एम्यूअल द्वितीय को किया था। और ज़ालवेराइन संघ का गठन कब किया गया? तो ये 1834 में किया गया था। फिर आपके अगला प्रश्न है रिक्त स्थान वाला आएगा इसी पार्ट में से। तो वीना सम्मेलन कब आया था? तो 1815 में। जर्मन की संसद का नाम क्या है? जर्मन की संसद का नाम है राइखस्टेग। राइखस्टेग ये जर्मन की संसद का नाम है। जर्मन राष्ट्र का रूपक ये जर्मनिया है और स्वतंत्र जर्मनी का सम्राट विलियम प्रथम को घोषित किया गया था।
फिर ये दूसरा पार्ट है आपके भारत में राष्ट्रवाद, सात नंबर का है। एक प्रश्न आपके अबसद का इसमें से पूछा जाएगा, तो वो देख लेते हैं हम इसमें। महात्मा गांधी दक्षिण भारत से भारत दक्षिणी अफ्रीका से भारत कब लौटे थे? तो साउथ अफ्रीका से गांधी जी भारत 1915 में आए थे, 1915 में। महात्मा गांधी ने खेड़ा और चंपारण सत्याग्रह कब किया था? तो ये 1917 में किया था। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब घटित हुआ? तो ये 13 अप्रैल उन्नीस सौ उनचालीस को। ये प्रश्न मैंने यूट्यूब की जो कम्युनिटी पोस्ट है उसमें भी डाला था, तो कई सारे विद्यार्थियों ने इसका उत्तर सही दिया था। अच्छा, ये आपको बताना है कि जब जलियांवाला हत्याकांड बाग हुआ था उस दिन कौन सा त्यौहार था, कौन से त्यौहार के दिन ये घटना हुई थी, इसका उत्तर आपको नीचे कमेंट करना है। अगला प्रश्न है, खिलाफत समिति का गठन किसके द्वारा किया गया? तो ये मोहम्मद अली और शौकत अली के द्वारा किया गया था। कांग्रेस के किस अधिवेशन में असहयोग आंदोलन शुरू करने की स्वीकृति प्रदान की गई? तो ये नागपुर अधिवेशन में असहयोग अधिवेशन की शुरुआत की गई थी। हिंद स्वराज नामक पुस्तक की रचना, तो ये महात्मा गांधी की किताब है, ये हिंद स्वराज। अच्छा, महात्मा गांधी की जो आत्मकथा है, ठीक है, सत्य के साथ मेरा प्रयोग। सातवां प्रश्न है, स्वराज पार्टी का गठन किसके द्वारा किया गया? तो सी आर दास और मोतीलाल नेहरू के द्वारा। कांग्रेस के किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग की गई? तो ये लाहौर में की गई थी, लाहौर में पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी। साहब गांधी जी ने किस स्थान से नमक तोड़कर सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया था? ये दांडी से नमक कानून तोड़ा था और सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत की थी। महात्मा गांधी और अंबेडकर के मध्य संपन्न वह समझौता कौन सा था जिसके तहत दलित वर्ग को प्रांतीय और केंद्रीय विधान परिषदों के आरक्षित सीटें प्रदान की गई थी? तो इसको पूना पैक्ट कहते हैं। और आज चौदह अप्रैल है, जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तब ये आज चौदह अप्रैल और आज अंबेडकर जयंती है, तो आप सभी को अंबेडकर जयंती की हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं। फिर आपके रिक्त स्थान आएगा इसमें कि वंदे मातरम किसने लिखा था? हमारा राष्ट्रगीत वंदे मातरम तो बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा था। अच्छा, राष्ट्रगीत तो बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा, लेकिन अपना राष्ट्रगान है वो किसने लिखा, देखे आप बताना, राष्ट्रगान किसने लिखा, इसका उत्तर आपको नीचे कमेंट करना है। जो जो प्रश्न मैं आपको पूछ रहा हूँ वो उनका उत्तर आपको कमेंट करना है, आप कभी नहीं भूलोगे। दूसरा प्रश्न है, भारत माँ की जो विख्यात छवि हम देखते हैं वो किसके द्वारा चित्रित की गई? तो अवनींद्र नाथ टैगोर के द्वारा, अवनींद्र नाथ टैगोर के द्वारा भारत माता की जो हम फोटो देखते हैं वो बनवाई गई थी। किसने जो अछूतों को हरिजन कहकर पुकारा था? तो महात्मा गांधी ने अछूतों को हरिजन कहकर पुकारा था। और दूसरा गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? तो ये 1932 में। राजस्थान के एकमात्र ऐसे महाराजा हैं जिन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था, वो है गंगानगर के महाराजा थे श्री महाराजा गंगा सिंह, महाराजा गंगा सिंह। इन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलन, दोनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। कौन सी घटना के बाद में असहयोग आंदोलन वापस लेने का निर्णय लिया? तो चौरा चौरी कांड जो हुआ था वो उत्तर प्रदेश की घटना है, आपको पता होगा ये। उसके बाद में असहयोग आंदोलन बंद कर दिया था।
कुछ वन, वन लाइनर देख लेते हैं। गांधी जी ने ग्यारह सूत्री मांगे किस वायरस को, वायसराय को सौंपी? तो इरविन को। और साइमन कमीशन का विरोध क्यों हुआ? क्योंकि उसमें एक भी भारतीय सदस्य शामिल नहीं था। चौरा चौरी कांड कहाँ पे हुआ? तो ये गोरखपुर की घटना है उत्तर प्रदेश की। तो ये प्रश्न है। अब हम इसके और भी प्रश्न देख लेते हैं। फिर आपके इसका तीसरा पार्ट है ये, तीसरा पार्ट है आपके सामाजिक विज्ञान का, जो भूमंडलीकृत विश्व का बनना। देखो इस किताब में आपको तीन ही पार्ट तैयार करने हैं, ठीक है। यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय और भारत में राष्ट्रवाद और भूमंडलीकृत, ये तीन पार्ट अभी तैयार कर लेते तो आपके टोटल बीस नंबर आपके कंप्लीट हो जाएंगे। तो इतना सा तो आप कर, कर ही सकते हैं इसमें। हाँ, ये जो प्रश्न पार्ट है आपका तीसरा पार्ट, इसमें से आपके दो प्रश्न आएंगे, ठीक है, अबसद वाले और रिक्त स्थान वाले। तो देख लेते हैं पहला प्रश्न, किस महाद्वीप में पशुओं में रिंडरपेस्ट नामक बीमारी व्यापक रूप से फैली? तो ये अफ्रीका में। अठारह सौ पचासी में यूरोपीय देशों ने किस महाद्वीप को लकीर खींचकर आपस में बांट लिया था? तो ये अफ्रीका महाद्वीप के टुकड़े कर दिए थे, लकीर खींच खींच कर आपस में बांट लिया था। और तीसरा प्रश्न है, वह कौन सा राजमार्ग है, मार्ग है जो एशिया को यूरोप और अफ्रीका से जोड़ने का कार्य करता है? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये रेशम मार्ग। विश्व पटल पर महामंदी का प्रारंभ किस वर्ष में हुआ? तो ये उन्नीस सौ उनतीस में। पांचवा प्रश्न है, गेहूं और कपास की खेती हेतु भारत में किस राज्य में कैनाल कॉलोनी बसाई गई है? तो ये जो कैनाल कॉलोनी है, ये नहर बस्ती, ये पंजाब में बसाई गई है। भाखड़ा नांगल बांध आपने नाम सुना ही होगा, पंजाब में काफ़ी फेमस है ये। और इसी के उद्घाटन के समय पंडित जवाहरलाल नेहरू ने बांधों को, बांधों को आधुनिक भारत के मंदिर कहा था। छठा क्वेश्चन है, हेनरी स्टैनली को किस महाद्वीप में खोज हेतु भेजा था? तो अफ्रीका महाद्वीप की खोज हेतु भेजा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृहद उत्पादन प्रणाली के विख्यात प्रणेता, तो ये हेनरी फोर्ड। हेनरी फोर्ड जो आपने फोर्ड मोटर्स देखी होगी, फोर्ड मोटर्स, फोर्ड, तो वो जो फोर्ड कार है उनके मालिक हैं ये हेनरी फोर्ड। आठवां प्रश्न है आपके इसमें, कौन सा महाद्वीप अठारहवीं शताब्दी में विश्व व्यापार केंद्र का बड़ा केंद्र था? तो विश्व व्यापार का बड़ा केंद्र था यूरोप। ये अठारहवीं शताब्दी की बात हो रही है। नवा प्रश्न आपके इसमें, अमेरिका में स्पेनिश मेनिको द्वारा कौन सी बीमारी फैलाई गई? तो ये चेचक। चेचक जिसको हम छोटी माता बड़ी माता भी कहते हैं, शरीर पर गुलाबी रंग के चकते बन जाते हैं, ठीक है। तो ये और राजस्थान में चेचक की देरी देवी जो है वो शीतला माता को कहा जाता है। हम शीतला अष्टमी भी मनाते हैं, उस दिन बासोड़ा मनाया जाता है, उस दिन ठंडा खाना ही खाया जाता है, वही वही उसी त्यौहार से संबंधित है ये चेचक माता जी, चेचक। और दसवां प्रश्न आपके, 1840 के दशक में आयरलैंड में कौन सी फसल खराब हो जाने के कारण लाखों लोग भूखमरी के कारण मौत का शिकार हो गए थे? तो वहाँ पे आलू, आयरलैंड से आलू याद कर लेना। देखो मैं आपको याद करने की ट्रिक बता रहा हूँ। आयरलैंड का पहला अक्षर आ है और आलू का भी पहला अक्षर आ है। इतना अगर आप वहाँ पे याद कर लोगे तो आपका उत्तर सही हो जाएगा।
फिर इसके जो बाकी के हम अबसदा वाले प्रश्न के ये दो प्रश्न आपके इसमें तैयार हो गए। फिर आपका जो राजनीतिक विज्ञान की किताब है वो आपके चार बीस नंबर की किताब है। इसमें जो पहला पार्ट है आपकी सत्ता की साझेदारी, इस इस पार्ट में से आपके एक प्रश्न एक नंबर का पूछा जाएगा। एक प्रश्न आपके अति लघुत्तरात्मक तीसरे में पूछा जाएगा। एक प्रश्न चार से सोलह के बीच में दो नंबर का होगा। तो टोटल चार नंबर आपके पूरे हो गए। तो बात करते हैं इस पहला पार्ट में कि श्रीलंका में स्वतंत्रता प्राप्ति कब हुई। तो ये भारत के नीचे है देखो 1948 में, और ये भारत का नक्शा जैसे, और यहाँ पे श्रीलंका बना हुआ है। तो ये उन्नीस सौ पहले से यहाँ लिख लेंगे उन्नीस सौ सैंतालीस और यहाँ आ जाएगा उन्नीस सौ अड़तालीस। तो सैंतालीस के बाद में आ जाएगा अड़तालीस, ऐसे याद कर लेना इसको। हम भारत, हम जो आज़ाद हुए थे वो उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ादी मिली थी, और श्रीलंका अपने से नीचे यानी कि सैंतालीस के नीचे क्या है अड़तालीस। अब नहीं भूलेंगे इस प्रश्न को, इसका उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ अड़तालीस। सैंतालीस में भारत को और अड़तालीस में श्रीलंका को। यूरोपीय संघ का जो मुख्यालय वो कहाँ पे है? तो वो ब्रुसेल्स में है। ये अफ्रीका देश में, अफ्रीका महाद्वीप में है Brussels. Next question, next question है, बेल्जियम में डच भाषिक क्षेत्र कौन सा है? तो वह फ्लेमिश। फ्लेमिश में डच भाषिक क्षेत्र है। देखो इनका, इन किताबों का कोई तोड़ नहीं है, आपको इनको रटने ही पड़ेंगे, क्योंकि ये एनसीईआरटी किताबें ऐसी जो ये वर्ल्ड लेवल का जो आपको इतिहास, लोकतंत्र ये वगैरह पढ़ाती है, तो इसमें आपको रटना ही पड़ेगा, उसमें और कोई जो हम हार फेर नहीं कर सकते। चौथा प्रश्न है, श्रीलंका की आबादी में सबसे बड़ा हिस्सा किस सामाजिक समूह का है? तो वो है सिंहली का। सिंहली जो वहाँ की भाषा भी एक है, सिंहली भाषा, और एक सामाजिक समूह है। बेल्जियम में केंद्र और राज्य सरकार के अलावा तीसरा जो स्तर की सरकार है उसको सामुदायिक सरकार कहते हैं। श्रीलंका में सिंहली भाषा को राजभाषा का दर्जा कब मिला? तो उन्नीस सौ छप्पन में, उन्नीस सौ छप्पन में। सातवां प्रश्न है, किस देश ने उन्नीस सौ सत्तर से उन्नीस सौ तिरानवे के मध्य अपने संविधान में चार संशोधन किए? तो वो बेल्जियम ने चार संशोधन किए थे। ऐसे याद कर लो कि बेल्जियम में चार अक्षर है, तो चार संशोधन बेल्जियम में चार अक्षर, ऐसे याद कर लेना, बेल्जियम में चार अक्षर है। आठवां प्रश्न है आपका इसमें, सरकार के विभिन्न अंगों में सत्ता का बंटवारा क्या कहलाता है? तो उसको सत्ता का क्षैतिज विवरण कहते हैं। फिर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें रिक्त स्थान वाला, सत्ता की साझेदारी दरअसल लोकतंत्र की आत्मा है। वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है ये, सत्ता की जो साझेदारी दरअसल लोकतंत्र की आत्मा है। ये कोटेशन है, आप इसको विशेष याद रखें। बेल्जियम में फ्रेंच भाषा बोली जाती है। बेल्जियम में कौन सी भाषा बोली जाती है? फ्रेंच। और श्रीलंका में गृह युद्ध का अंत 2009 में हुआ था, 2009 में गृह युद्ध का अंत हो गया था। चौथा प्रश्न है, लोकतंत्र में व्यापारी, उद्योगपति, किसान और औद्योगिक मजदूर जैसे कई संगठित भी सक्रिय रहते हैं, तो वो है हित समूह सक्रिय रहते हैं। पांचवा प्रश्न है, लोकतंत्र की बुनियादी सिद्धांत यह है कि जनता ही संपूर्ण राजनीतिक शक्ति का स्रोत होती है।
और छठा प्रश्न है, श्रीलंका के, श्रीलंका एक द्वितीय देश है, श्रीलंका एक द्वितीय देश है जो तमिलनाडु के दक्षिणी तट से कुछ किलोमीटर ही दूर है। फिर बेल्जियम में समाज की जाति बनावट बहुत जटिल है, बहुत जटिल है। और अगला प्रश्न है, किसी मुल्क में सरकार विरोधी समूह की हिंसक लड़ाई ऐसा रूप ले ले कि या वह युद्ध सा लगने लगे तो उसको गृह युद्ध कहते हैं। जैसा कि श्रीलंका में गृह युद्ध का अंत कब हुआ था, ये 2009 में, तो वहाँ पे भी गृह युद्ध हुआ था। तो ये यहाँ जिस देश में सरकार विरोधी समूह हिंसक लड़ाई का रूप ले ले उसको गृह युद्ध कहा जाता है। फिर आपको एक और याद रखना है कि बेल्जियम में जो फ्रेंच भाषिक क्षेत्र है उसको क्या कहते हैं, तो उसको वेलोनिया कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? वेलोनिया। बेल्जियम में जो फ्रेंच भाषिक क्षेत्र है उसको बेलोनिया कहते हैं। फिर आपके ये दूसरा पार्ट है संघवाद, चार नंबर का है। इस प्रश्न, इस पार्ट में से भी एक प्रश्न आपके अबसदा वाला पूछा जाएगा। तो पहला प्रश्न आपको देख, देख सकते हैं इस पार्ट का, जो विषय किसी सूची में शामिल नहीं है, जो विषय, जो विषय किसी भी सूची में शामिल नहीं है वे किसके अधिकार के क्षेत्र में चले जाते हैं, वो वैसे ही संघ सूची में चले जाते हैं। देखो तीन सूचियाँ होती हैं, मैं आपको समझा दूँ थोड़ा सा। ये सूचियाँ तीन प्रकार की होती हैं। एक तो होती है संघ सूची, एक तो होती है संघ सूची, एक होती है राज्य सूची और एक होती है समवर्ती सूची। तो ये संघ सूची ये केंद्र सरकार में होती है, इसका कानून वगैरह केंद्र सरकार में बनाए जाते हैं, ये राज्य सरकार की है और ये दोनों में इस पर कानून राज्य सरकार भी बना सकती है और संघ सूची भी, लेकिन जो किसी में नहीं आती वो फिर किस में चली जाती है, संघ सरकार में चली जाती है, केंद्र में चली जाती है। अगला प्रश्न है, राज्य पुनर्गठन आयोग की रिपोर्ट कब लागू की गई? तो ये एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को राज्य पुनर्गठन आयोग की रिपोर्ट शुरू की गई थी, लागू की गई थी। सात आकर संघ, सात आकर संघ बनाने वाले देश कौन से हैं? तो ये फिर है आपके, एक तो संयुक्त राज्य अमेरिका है, स्विट्जरलैंड है और ऑस्ट्रेलिया, इसका मतलब उपरोक्त सभी हैं। और चौथा प्रश्न है आपके इसमें, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं हैं? तो वो आपके बाईस भाषाएं हैं। भारतीय संविधान की जो आठवीं अनुसूची है वो बाईस भाषाओं से संबंधित है। अब ये भी पूछा जा सकता है कि भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची किससे संबंधित है? तो वो भाषाओं से संबंधित है। तो इस, ये इन बाईस भाषाओं में अपनी जो राजस्थानी भाषा है वो शामिल नहीं है, ये आप इसे ध्यान रखना। अपनी जो राजस्थानी भाषाएं इन इन, इन बाईस भाषाओं में शामिल नहीं है। फिर छठा प्रश्न आपके, पांचवा प्रश्न आपका इसमें कि अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर के तहत विशेष शक्तियों का लाभ उठाने वाला राज्य नहीं है। तो देखो विशेष शक्तियों के तहत आपको नागालैंड को लाभ मिलता है, इसका असम को भी मिलता है और मिजोरम को भी मिलता है, तो उत्तराखंड को इसमें लाभ नहीं मिलता है धारा तीन सौ इकहत्तर के अनुसार। वैसे तीन सौ सत्तर तो आप सभी जानते हैं, ये जम्मू कश्मीर का मामला था जो कि अब सलट चुका है, यानी कि अब इसमें जम्मू कश्मीर में धारा तीन सौ सत्तर हटने के बाद में वो एक केंद्र शासित प्रदेश बन गया है।
अब जम्मू कश्मीर कोई विशेष राज्य का दर्जा नहीं रखता है, लेकिन धारा तीन सौ इकहत्तर के तहत कुछ विशेष राज्य और हैं जिनको विशेष दर्जा दिया गया है। तो वो राज्य हैं एक तो आपके नागालैंड, असम और मिजोरम। ये जो आपके पूर्वोत्तर के राज्य हैं इधर वाले सेवन सिस्टर के नाम से जाने जाते हैं, ये वाले राज्य इसमें शामिल है। और छठा प्रश्न है फिर आपके, निम्न में से कौन सा विषय समवर्ती सूची का विषय नहीं है? तो देखो शिक्षा, वन और मजदूर संघ ये तो है, लेकिन प्रतिरक्षा जो है वो इस समवर्ती सूची का हिस्सा नहीं है। अगला प्रश्न है, केंद्र तथा राज्य सरकार के मध्य विवादों का निपटारा कौन करता है? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो ये सर्वोच्च न्यायालय जो सुप्रीम कोर्ट होता है वही अपना जो निपटारा करता है। जैसे केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच में जो विवाद हो जाते हैं उनको सर्वोच्च न्यायालय ही निपटाता है। आठवां प्रश्न है आपके, भारत में ग्रामीण स्तर पर स्थानीय शासन व्यवस्था को किस नाम से जाना जाता है? उसको पंचायती राज व्यवस्था के नाम से जाना जाता है। भारत में पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत दो अक्टूबर, दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसाठ को, दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसाठ को राजस्थान के, ये भारत में सबसे पहले शुरू हुई थी पंचायती राज व्यवस्था, राजस्थान के नागौर जिले के, राजस्थान के नागौर जिले के बगदरी गांव से, बगदरी गांव से पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इस पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत की थी। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको अच्छी तरीके से याद कर लें। कोई नागौर का होगा तो ज़रूर बताएगा इसमें कि ये बगदरी गांव किसके पास में है। तो ये नागौर जिले में आता है बगदरी गांव। पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत करने के लिए जाना जाता है। फिर आपके रिक्त स्थान भरने इसमें, तो सबसे पहला है इसमें रिक्त स्थान, भारत में सत्ता के वास्तविक विकेंद्रीकरण की दशा में एक प्रमुख कदम उन्नीस सौ बानवे में उठाया गया था। संवैधानिक दर्जा दिया गया था इनको स्थानीय शासन। न्यायालय को संविधान तथा विभिन्न स्तर के सरकारी अधिकारों की व्याख्या करने का अधिकार होता है। तीसरा प्रश्न है, भारतीय संविधान में भारत को राज्यों का संघ, भारत ये भारत जो है वो राज्यों का संघ है। भारत में कितने राज्य हैं? तो अभी वर्तमान में अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। अगर इसमें किसी को डाउट हो तो नीचे कमेंट करना, मैं उसको समझा दूंगा। वर्तमान में भारत में अट्ठाईस तो राज्य हैं और आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। ये बिल्कुल फैक्ट उत्तर है। अगर इसमें आपको कहीं डाउट हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना, मैं आपको वहाँ पे और समझा दूंगा। फिर ये आपके इसमें चौथा प्रश्न है, सरकार चलाने और अपनी गैर जिम्मेदार अपनी जिम्मेदारियों का निर्वहन करने के लिए क्या ज़रूरी होता है? तो राजस्व की उगाही के संबंध में केंद्र और राज्य सरकारों को कर लगाने का अधिकार होता है, राजस्व और कर आएगा इसमें। पांचवा प्रश्न, सबसे एक से अधिक राजनीतिक दलों का, एक से अधिक राजनीतिक दलों का द्वारा साथ मिलकर बनाई गई सरकार को गठबंधन सरकार कहते हैं। जैसे अभी वर्तमान में एनडीए की सरकार है, एनडीए की सरकार है, तो एनडीए एक गठबंधन है, विभिन्न दलों का इसमें गठबंधन है, जिसमें बीजेपी और इसके जो भी सहायक जो राजनीतिक दल है वो इसमें शामिल है। इससे पहले यूपीए की सरकार थी, यूपीए की, तो ये भी एक गठबंधन है, ये भी एक गठबंधन की सरकार है। गठबंधन का मतलब ये होता है कि एक या एक से अधिक राजनीतिक दल आपस में मिलकर सरकार बनाते हैं। तो ये जो कांग्रेस के समय थी वो यूपीए थी, अभी बीजेपी के समय, मोदी जी के समय ये एनडीए की सरकार है।
अच्छा, किसी को एनडीए का पूरा नाम पता हो तो आप कमेंट करना देखें, इस एनडीए का पूरा नाम क्या है। अभी जो मोदी जी की सरकार है वो एनडीए की गठबंधन सरकार है। अगला प्रश्न है आपके इसमें छठा प्रश्न, सबसे बड़ी भाषा हिंदी भी सिर्फ जो सबसे बड़ी भाषा है वो केवल 44% लोगों के द्वारा ही बोली जाती है। हिंदी 44 लोगों के परसेंट लोगों के द्वारा ही बोली जाती है, यानी कि उन्हीं की ही मातृभाषा है, बाकी जो दूसरी भाषाएं बोलते हैं। नगर निगम का जो प्रमुख होता है उसको क्या कहते हैं? तो नगर निगम का जो प्रमुख होता है उसको मेयर कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? मेयर। अगला प्रश्न है आठवां, प्रतिरक्षा, विदेशी मामले, बैंकिंग, दूरसंचार, मुद्रा जैसे राष्ट्रीय महत्व के विषय, ये जो बड़े बड़े जो विषय हैं वो संघ सूची में शामिल है। इस पर कानून जो भी काम करना होता है वो केंद्र सरकार ही करते हैं। फिर आपके ये पाठ हुआ प्रश्न पूरा। फिर आपके अगला प्रश्न देखते हैं इसमें पाठ संख्या दो से तीन से, लोकतंत्र और विविधता। तो इसमें से आपके एक प्रश्न तो आएगा तीसरे प्रश्न में और एक चार से सोलह के बीच में आएगा। तो इसमें हम अबसद नहीं तैयार करना आपको, अबसदा के लिए आपको ये पार्ट छोड़ना है, अगला पार्ट आपको देखना है। अगला पार्ट भी आपके काम का नहीं है इसमें अबसदा के लिए और रिक्त स्थान में जाति संघर्ष और लैंगिक मसले पाँच नंबर का है। ये दो प्रश्न तो आपके इसमें तीसरे प्रश्न में आएंगे, तो वो मैं आपको अलग से वीडियो में समझा दूंगा। और एक बड़ा प्रश्न आएगा दो नंबर का, तीन नंबर का, जो आपके प्रश्न संख्या सत्रह से बीस के बीच में आएगा, तो वो इसी पार्ट में से आएगा। तो चलें आगे चलते हैं इस पार्ट को छोड़ते भी। फिर आपके नेक्स्ट पार्ट है आपका पांचवा पार्ट, जो एक ही पार्ट है आपका इसमें जनसंपर्क और आंदोलन। इसमें से केवल एक पार्ट प्रश्न आएगा और एक ही निबंधात्मक प्रश्न आएगा। तो आप ये पूरा पार्ट अच्छी तरीके से तैयार कर लें, आपके चार नंबर पक्के हो जाएंगे। दो प्रश्न आएंगे अथवा में कोई आपको एक करना होगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, यानी कि नेक्स्ट बुक आपकी आ जाएगी अर्थशास्त्र, जो इकोनॉमिक्स की किताब है, आर्थिक विकास की समझ, जिसमें आपका पहला पार्ट क्या है? पहला पार्ट है आर्थिक विकास की समझ। पहला पार्ट है विकास, विकास जो डेवलपमेंट वाला पार्ट है पहला, उसमें आपके दो प्रश्न आएंगे। पाँच नंबर का यह पार्ट है, इसमें से आपके दो प्रश्न पूछे जाएंगे। तो पहला प्रश्न देख लेते हैं इसमें क्या बन सकता है। तो वर्ष 2018 के लिए भारत का विश्व में मानव विकास सूचकांक क्रमांक कितना था? तो ये हो जाएगा 130। अगला प्रश्न है, विभिन्न देशों में विकास की तुलना का उपयुक्त मापदंड क्या है? तो प्रति व्यक्ति आय, प्रति व्यक्ति आय के अनुसार ही भारत विभिन्न देशों की तुलना की जाती है। अगला प्रश्न है, भारत किस आय वर्ग के देशों में आता है? तो भारत जो है वो मध्य आय वर्ग वाले देशों में आता है। बिल्कुल ज़्यादा भी गरीब नहीं और ज़्यादा भी अमीर नहीं वाली स्थिति में अभी।
चौथा प्रश्न है आपके इसमें, कौन सा संगठन मानव विकास रिपोर्ट तैयार करता है? तो ये यूएनडीपी, यूएनडीपी ये जो संगठन है ये मानव विकास रिपोर्ट तैयार करता है। अगला क्वेश्चन आपके, निम्न में से किस राज्य की साक्षरता दर सर्वाधिक है? तो केरल याद रखना है आपको, केरल में सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे लोग हैं, साक्षरता दर वहाँ की सबसे ज़्यादा है। आपने देखा होगा केरल की जो कई सारी नर्स हैं वो आपको यहाँ पे मिल जाएगी काम करती हुई, तो बहुत साक्षरता दर यहाँ पे काफ़ी अधिक है, लगभग 95% तक लोग यहाँ पे शिक्षित हैं, बहुत कम लोग यहाँ पे अशिक्षित होते हैं। अगला प्रश्न है छठा, मानव विकास की दृष्टि से किस राष्ट्र की स्थिति भारत से बेहतर है? तो अभी तो उसकी हालत ख़राब है, जैसे आप समझ गए होंगे इस प्रश्न के बारे में। मानव विकास की दृष्टि से किस राष्ट्र की स्थिति भारत से बेहतर है? तो अभी तो हालत बहुत ख़राब है श्रीलंका की, लेकिन इससे पहले की जो स्थिति वो पहले ठीक थी, और अभी तो आप जान ही रहे श्रीलंका की क्या स्थिति हो रखी है। सातवां प्रश्न इसमें, उच्च आय वर्ग वाला देश कौन सा है? तो वो अपना यूएसए है, ठीक है, यूएसए, इसको संयुक्त राज्य अमेरिका कहते हैं, ठीक है, संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए। फिर अगला प्रश्न आपके रिक्त स्थान का आएगा इसमें कि औसत आय को प्रति व्यक्ति आय भी कहते हैं। दूसरा प्रश्न है, सात वर्ष या उससे अधिक आयु के लोगों के साक्षर जनसंख्या का अनुपात साक्षरता दर कहलाती है। तीसरा प्रश्न है, दो देशों के मध्य तुलना करने के लिए प्रति व्यक्ति आय सबसे अच्छा आधार होता है। दो देशों की तुलना हम प्रति व्यक्ति आय के आधार पर ही कर सकते हैं। सौर ऊर्जा गैर परंपरागत स्रोत है, विशेष महत्वपूर्ण है ये प्रश्न, तो ध्यान रखें आप इसमें। फिर बाकी के अति लघु उत्तरात्मक हम अलग वीडियो में आपको समझा देंगे, सारे प्रश्न आपको करवाएंगे आपके साइंस, जैसे आपके गणित में और विज्ञान में प्रश्न सही हुए, इसी प्रकार से आपके सामाजिक में भी अस्सी में से सत्तर पिचहत्तर नंबर आप आराम से लेके आ जाएंगे। बस शर्त यही कि आपको वीडियो अच्छा देखना है और उसको बार बार रिवीजन करते रहना है। फिर आपके दूसरा पार्ट है इस किताब का, अर्थशास्त्र वाली किताब का, भारतीय अर्थव्यवस्था के क्षेत्रक। दो प्रश्न इसमें से भी आपके अबसदा वाले और रिक्त स्थान में पूछे जाएंगे, तो देख लेते हैं इनकी तैयारी आपको बढ़िया बढ़िया से करवा देते हैं। पहला प्रश्न है, उद्योगों को किस क्षेत्र में सम्मिलित किया गया? तो वो द्वितीय क्षेत्र में सम्मिलित किया गया, उद्योग जो है सेकंड नंबर पे आते हैं। दूसरा प्रश्न है, महात्मा गांधी राष्ट्रीय रोजगार गारंटी अधिनियम ये कब बना? तो ये 2005 में बना और इसको लागू किया गया था 2006 में। इसको महात्मा गांधी को अभी वर्तमान में नरेगा के रूप में, म नरेगा के रूप में इसको जाना जाता है, म नरेगा, जो 100 दिनों की रोजगार की गारंटी देता है। तो विशेष आप ध्यान रखिए इसमें 2005 में। चौथा तीसरा प्रश्न है, प्राथमिक क्षेत्र विधि क्षेत्र की गतिविधि नहीं है। तो इसमें देखो कृषि है, मत्स्य पालन है, डेयरी है, तो ये संचार ये प्राथमिक क्षेत्र की गतिविधि नहीं है। फिर आपका तृतीय क्षेत्र की कार्यविधि नहीं है तो वो हो जाएगा संचार, संचार और ये वाला दूसरे में आते हैं, तो ये फिर बैंकिंग, उद्योग और परिवहन ये तृतीयक में आते हैं।
कपास से कपड़ा बनाना कौन से कार्य क्षेत्र की क्रियाविधि है? तो वो हो जाएगा आपकी द्वितीयक। छठा प्रश्न है, भारत में सबसे अधिक जनसंख्या, अधिक संख्या में लोग किस क्षेत्र में कार्यरत हैं? तो वो है प्राथमिक। जो कृषि से संबंधित है, अधिकतर भारत के जो अधिकतर लोग हैं वो कृषि का कार्य करते हैं, तो प्राथमिक क्षेत्र से संबंधित है। कृषि में फिर आपकी मत्स्य पालन, दूध, डेयरी वगैरह, पशुपालन, वो सारे इसमें आ जाते हैं। सातवां प्रश्न आपके सार्वजनिक क्षेत्र का उदाहरण नहीं है, तो इसमें जो डाकघर है वो सार्वजनिक क्षेत्र का उदाहरण नहीं है। अगला प्रश्न है, अल्प बेरोजगारी अधिकांश पाई जाती है, तो ये कृषि क्षेत्र में अल्प बेरोजगारी पाई जाती है। रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। कपड़ा एक विनिर्मित उत्पाद है, कपड़ा एक विनिर्मित उत्पाद है। दूसरा प्रश्न है, प्राथमिक, द्वितीयक एवं तृतीयक क्षेत्रों की गतिविधियां परस्पर निर्भर होती हैं, ये परस्पर निर्भर होती हैं। और तीसरा प्रश्न है, तृतीयक क्षेत्र को सेवा क्षेत्र भी कहा जाता है। ये सेवा क्षेत्र जितने भी आती हैं वो सारे सारे तृतीयक क्षेत्र में आती हैं। भारत में बड़े अनुपात में श्रमिक असंगठित क्षेत्र में काम कर रहे हैं। अल्प बेरोजगारी जो क्षेत्र के वो कृषि क्षेत्र में ज़्यादा है। किसी देश के भीतर विशेष वर्ग में वर्ष में उत्पादित अंतिम वस्तुओं एवं सेवाओं का मूल्य सकल घरेलू घरेलू उत्पाद कहलाता है। फिर आपको थोड़ा सा ये प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्र क्या है वो देख लेते हैं। प्राथमिक जब प्राथमिक संसाधनों का उपयोग करके किसी वस्तु का उत्पादन करते हैं तो वो प्राथमिक क्षेत्र में आते हैं, जैसे कृषि है, मछली उत्पादन है, खनन है, डेयरी है, ये सभी जो प्राथमिक क्षेत्र में आते हैं। द्वितीयक में प्राकृतिक उत्पादों का विनिर्माण प्रणाली, जो जितने भी उद्योग जिनको हम परिवर्तित करते हैं, जितने सारे उद्योग हैं वो सारे सारे द्वितीयक में आते हैं। तृतीयक में फिर अपनी सेवा क्षेत्र आ जाएगी, इसमें किसी वस्तु का उत्पादन नहीं किया जाता है, केवल सेवाओं का सर्जन किया जाता है, इसको सेवा क्षेत्र भी कहते हैं। जैसे परिवहन हो गया, अपना व्यापार है, बैंकिंग है, संचार है, वो सभी इसी में आती हैं। फिर अगले पार्ट की ओर चलते हैं हम इसमें। अगला पार्ट है आपका तीसरा, मुद्रा और साख। इसमें से आपके अबसद का कोई प्रश्न नहीं आएगा। एक प्रश्न तो आएगा लघुत्तरात्मक, जो आपके चार से सोलह के बीच में होगा। एक प्रश्न सत्रह से बीस के बीच में होगा, यानी कि ये तो दो नंबर प्रश्न, दो प्रश्न इसमें से पूछे जाएंगे। तो इस इनकी चर्चा हम अगले वीडियो में करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम इसमें। चौथा पार्ट है आपका वैश्वीकरण और भारतीय व्यवस्था, जिसमें आपको पाँच नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। दो प्रश्न आपके अबसद वाले इसमें से आएंगे। <clears throat> पहला प्रश्न है इसमें, विभिन्न देशों के बीच संबंध एवं तीव्रता एकीकरण की प्रक्रिया को वैश्वीकरण कहते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट है, विभिन्न देशों के बीच परस्पर संबंध और तीव्र एकीकरण की प्रक्रिया को वैश्वीकरण कहा जाता है।
दूसरा प्रश्न है, फोर्ड मोटर्स कंपनी किस देश की बहुराष्ट्रीय कंपनी है? तो ये अमेरिका की। फोर्ड जो है वो हेनरी फोर्ड के नाम से जानी जाती है, उन्हीं वही इनके मालिक हैं हेनरी फोर्ड। तीसरा प्रश्न है, ऐसा संगठन जो जिसका उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को उदार बनाना, तो वो विश्व व्यापार संगठन। अच्छा, विश्व व्यापार संगठन, इसका आपको पूरा नाम पूछा जा सकता है, डब्ल्यू टी ओ, ठीक है, world trade organisation, W T O ये है जो विश्व व्यापार संगठन से संबंधित है। एक होता है W H O, W H O जो अभी कोरोना के समय में काफ़ी पॉपुलर हुआ था, तो इसका आपको पूरा नाम बताना, देखिए ये डब्ल्यू एच ओ का पूरा नाम क्या होता है। चौथा प्रश्न है आपके इसमें, बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा किए गए निवेश को विदेशी निवेश कहते हैं। पांचवा प्रश्न है आपके इसमें, विश्व के देशों में बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा निवेश का सबसे अधिक सामान्य मार्ग स्थानीय कंपनियों को खरीद लेना है, स्थानीय कंपनियों को खरीद लेना। छठा प्रश्न है आपका इसमें, वैश्वीकरण और प्रतिस्पर्धा के दबाव में सर्वाधिक प्रभावित हुए तो वो श्रमिक हुए हैं। वैश्वीकरण ने जीवन स्तर में सुधार में सहायता पहुंचाई है तो विकसित देशों के लोगों को। अगला प्रश्न है, कारगिल फूड्स किस देश की, कारगिल फूड्स किस देश की बहुराष्ट्रीय कंपनी है? तो कारगिल नाम से आपको कंफ्यूज नहीं होना है, अमेरिका कारगिल, ऐसे नाम याद कर लेना, अमेरिका कारगिल। अमेरिका का लास्ट अक्षर का है और कारगिल का पहला अक्षर का है, याद हो जाएगा आपको, अब नहीं भूलोगे आप। नवा प्रश्न है, सरकार द्वारा अवरोधों यानी कि प्रतिबंधों को हटाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो उसको उदारीकरण कहते हैं। तत्काल इलेक्ट्रॉनिक मेल, ईमेल किसके द्वारा भेजी जाती है? तो ये इंटरनेट के द्वारा भेजी जाती है। ईमेल का पूरा नाम क्या है? तो इलेक्ट्रॉनिक मेल होता है। अगला प्रश्न है आपके रिक्त स्थान का इसी पार्ट में से कि परिसंपत्तियों को खरीद कर खरीद में व्यय व्यय की गई मुद्रा को निवेश कहते हैं। दूसरा प्रश्न है, देश की अर्थव्यवस्था को विश्व की अर्थव्यवस्था के साथ जोड़ना वैश्वीकरण कहलाता है। तीसरा प्रश्न है, रिक्त स्थान का मुख्य उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के तौर तरीकों को सरल बनाना, तो ये डब्ल्यू टी ओ विश्व व्यापार संगठन। चौथा क्वेश्चन है, आयात पर कर व्यापार अवरोधक का एक उदाहरण है। आयात पर जब भी हम कर लगाते हैं वो व्यापार अवरोधक का एक उदाहरण है। बहुराष्ट्रीय कंपनियों के उद्भव के पश्चात व्यापार विश्व स्तर पर होने लगा है। छठा प्रश्न है, बहुराष्ट्रीय कंपनियां वैश्वीकरण की प्रक्रिया में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही है। सातवां प्रश्न है, वैश्वीकरण की प्रक्रिया को उत्प्रेरित करने का मुख्य कारक प्रौद्योगिकी है, ठीक है, टेक्नोलॉजी। और फिर एक अंतिम प्रश्न इसका, इस पाठ का, भारत सरकार द्वारा उन्नीस सौ इक्यानवे में, उन्नीस सौ इक्यानवे में से विदेशी व्यापार और विदेशी निवेश पर अधिकांश अवरोधों को हटा दिया है, तो ये अच्छी बात है। फिर आपके अगले पार्ट की ओर चलते हैं हम इसमें, जो कि आपके इस किताब का अंतिम, अच्छा यही अंतिम पार्ट है।
तो जिन्होंने ये वीडियो पूरा देखा उसको बहुत अच्छा फ़ायदा होगा, उनके कम से कम अठारह नंबर, अठारह से बीस नंबर आपके कंप्लीट हो गए ऐसा समझो। इन्हीं में से आपके जो बोर्ड परीक्षा में प्रश्न पूछे जाएंगे। तो ये पैंतालीस मिनट का अब वीडियो हो चुका है, अब आप देख सकते हैं इसमें तो काफ़ी लंबा वीडियो हो चुका है। लेकिन अगर आप ये वीडियो बार बार, दो बार, तीन बार देख लोगे तो ये आपके जो काफ़ी हेल्प करेगा। इसको दो बार तीन बार स्पीड में बढ़ाकर आपके जो यूट्यूब पे भी स्पीड कम करने या ज़्यादा करने का ऑप्शन है, तो आप वहाँ से, या ऊपर आपको थ्री डॉट दिखेंगे यहाँ पे, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो नीचे आपको जो स्पीड आएगी, तो नॉर्मल में होगा तो उसको आप स्पीड को बढ़ाकर भी इसमें देख सकते हैं ताकि आपका समय कम लगे। तो इस वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो कमेंट करना। मैं आपके जो आगे के प्रश्न हैं, तो तीसरे के जो बारह प्रश्न हैं उनका भी मैं आपको पूरा एक वीडियो बना दूंगा, तो आपके वो बारह प्रश्न भी बिल्कुल सही हो जाएंगे। तो दो वीडियो में आपके तीस प्रश्न कंप्लीट हो जाएंगे, तीस नंबर आप अच्छे से लिख लेंगे। तो वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके, तो आप इनको ज़रूर देखें ताकि आपका कोई प्रश्न गलत ना हो। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा और अच्छा समझ में आया होगा आपको। कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना और जो प्रश्न आपको बीच में पूछे उनका उत्तर ज़रूर कमेंट करना। जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत। वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना।